आप लोगों के कुछ कमेंट्स देखे और उन कमेंट्स के माद्यम से आपने बहुत अच्छे कॉस्चन्स पूछे वे थे कुछ स्टुडेंट्स के द्वारा पूछा गया कि साभी अरावली सीरीज के सम्मन्द में कुछ एक प्रशन ऐसे हैं जैसे कि उत्री अरावली जो है ये क्वार्ट्स आइट और फाइलाइट शैलों से बनी हुई है तो ये बात समझ में नहीं आ रही है कि ये Quartzite क्या है, Fileite क्या है, या Basalt क्या है, या Dharwar क्रम क्या है, या Kudappa क्रम क्या है, RKN क्या है तो एक बर सार इस विशय को सपष्ट कीजिए तो मैंने एक Question बनाया और उस Question के कुछ विकल्प लिए और उस Question के उन विकल्पों के माध्यम से इस पूरे विशय को बहुत अच्छे से समझा दूँगा ये हमारा Rajasthan Physical Division का पार्ट चल रहा है और इसमें अरावली सीरीज के सम्मन में मैं आपको अभी तक Question Answers के माध्यम से लगबल 90% 90% कोर्स आपको करा चुका हूँ जो बचा कुचा कोर्स है वो संभवत है दो या तीन वीडियो के अंदर अंदर हो जाएगा तो Question की तरफ हम चलते हैं जो Question में ने बनाया है ये Question में पूछा गया है कि निमनलिखित में से सही कथन ग्याद करो यानि हमको True Statement यहां बताना है पहला है अरावली श्रंखला धारवार क्रम की चटान है जिसमें पिचान में प्रतिशत तक कोईला पाया जाता है दूसरा है चितोर जिले में विंदेन क्रम की चटानों का पाया जाना सिमेंट उद्धोक के लिए अच्छा है तीसरा है धारवार क्रम की चट्टानों में जीवाश में पाया जाता है चोथा है राजस्थान में टर्शरी क्रम की चट्टानों में गैस वे तेल के बंडार है और पांचवा है उत्तरी अरावली श्रेणिया क्वार्टजाइट वे फाइलाइट शेलों से या चट्टानों से बनी हुई है शेल का मतलब चट्टान हो गया तो आप इसमें से कौन से स्टेट्मेंट सही हैं और कौन से गलत हैं जाचने के लिए मैं ये पूरा विशय आपको अच्छे से समझा देता हूँ तो पहले एक इमेज की तरफ चलते हैं ये देखो ये पृत्वी की संरचना है मतलब सत्य है कि पृत्वी की जो सत्य है उसकी संरचना है ये पृत्वी की कुछ परते हैं सबसे उपर वाली जो परत होती है उसको हम बोलते हैं अर्थ, क्रिस्ट या उसको हम बोलते हैं भू परपटी नीचे ये लालाल जो आपको इससा दिख रहा है ये चटानों का पिगलावा रूप है तरल रूप है और जमीन के नीचे है तो जमीन के नीचे हम इसको बोलते है मैगमा यही मैगमा जब जमीन से उपर आता है यही जब जमीन से उपर आने की कोशिस करता है तो यहाँ इस जौाला मुखी के दुआरा यह जौाला मुखी है और यहां से यह बाहर निकलता है इस तरीके से तो यही मैगमा जब बाहर आ जाता है तो इसको हम बोल देते हैं लावा तो यह ज्वाला मुखी के द्वारा भी बाहर आ सकता है या जमीन में अगर दरार है तो उन दरार के माध्यम से भी यह बाहर आ सकता है मैगमा क्या है लावा क्या है सपस्ट हो गया अब ये मैगमा या लावा जमता है जमीन के नीचे भी जमता है जमीन के ऊपर भी जमता है और चटानों का रूप लेता है उसके बाद फिर ये चटाने तूट कर और नई चटाने भी बनती है उसके बाद वो चट्टाने भी तूट कर या उनका ट्रांस्फोर्मेशन होकर भी फिर नई चट्टाने बनती है तो इसी आधार पर हम चट्टानों को तीन भागों में डिवाइड करते हैं कौन से तीन भाग? पूरा डिटेल से बताऊंगा मैं सारा तो बहुत पेशन्स के साथ बैठना तीन भागों में डिवाइड करते हैं पहली हो गई आगनेय चट्टान या इसको हम बोलते हैं इगनियस रॉक्स दूसरी हो गई आवसाधी चट्टान और तीसरी हो गई कायांतरित चट्टान आगनेय आवसाधी कायंतरित अर्थात मेटामॉर्फिक रॉक्स अब इसमें सबसे पहले हम ले लेते हैं आगनेय चट्टान तो इसके नाम से इस पष्ट है इसका नाम ही आपको चीक चीक कर कह रहा है चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि इसकी क्या विशेशता है आगनेय में शब्द है आग तो आग का मतलब गरम या जलता हुआ तो ये तो दिखी रहा हमकों कि जमीन के नीचे ये जो मैगमा है इसको अटा दू मैं फिर से बना लेंगे पर ना खिच्डी सी हो जाएगी कि ये जो जमीन के नीचे मैगमा है ये बहुत गरम है इसमें आग लगी उपड़िये और इसी से सीधे इस मैगमा से या जमीन के उपर जबी आ जाएगा तो लावा अर्था तो मैगमा या लावा से जब सीधे चटान बनेगी जब ये जम जाएगा तो चटान का रूप ले लेगा और इनी चटानों को कहा जाता है तो इनको हम कहेंगे इंट्रूसिव रॉक्स अर्था जमीन के नीचे ही जम गया और यही मैगमा उपर आएगा लावा आएगा और लावा यहां जम गया तो जमीन के बाहर जम गया तो इसको कहेंगे एक्स्ट्रूसिव रॉक्स अर्था जमीन के उपर एक्स्ट्रूसिव रोक्स ठीक है अब ये नीचे जब ये मैगमा जमा है तो ध्यान देना थोड़ा सा है ये आपको दिखे रहा है इमेजिस में कि ये उपर पृत्वी की सत्य अलग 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 पड़ते हैं और नीचे ये क्या करेंगी ये जो मैगमा जमा है इस पर बहुत लगाएंगी दबाव लगाएंगी और जमीन की जो नीचे गहराई में जमीन गरम होती हमको पता है वाँ टेंपरेचर जादा होता है जैसे जैसे हम जमीन में नीचे जाएंगे टेंपरेचर जादा होता है तो ये मैगमा जब नीचे जमेगा तो इस पर बहुत सारा तो प् कि बहुत जादा गरम होने के कारण हमको इसमें ना कोई जीवाश में मिलेगा अर्था कोई भी पेड thoughts कोई भी जीव जंतु हो गुवह कोन जीव चीव जंतू हो उसका कोई अंषि만में मिलेगा ना थो ना नीचे हमको कोई जिवाश में मिलेगा और ना ही यहाँ उपर हमको कोई जिवाश में मिलेगा तो इसका मतलब आगने चटानों में कोई जिवाश में नहीं मिलता, खैर हम नीचे Intrusive Rocks की बात कर रहे थे बात समझ में आई कि यह Magma जब नीचे जमेगा तो इस पर बहुत सारा प्रेशर भी होगा, बहुत सारा नीचे temperature भी होगा जिसके कारणी यह धीरे धीरे जमेगा, बहुत लंबे समय तक जमेगा और यहाँ नीचे जो चटाने बनेंगी वो बहुत ज़्यादा कठोर बनेंगी, किसकी अपेक्षा? उपर बनने वाले चटानों की अपेक्षा, यानि जब यह लावा उपर आके जमेगा, तो यहाँ बनने वाले चटानों की अपेक्षा नीचे बनने वाली चटाने अपेक्षा कृत ज़्यादा मजबूत होंगी, ज़्यादा कठोर होंगी, और ज़्यादा लंबे पाड़ा बोलते हैं पाड़ा तो यह पाड़ा जमीन के नीचे गया और जमीन के नीचे बहुत जगा टेंपरेचर होने के कारण इसका जो रंग है वो ग्रे हो गया हाला कि इसका रंग यह तो ब्लैक है लेकिन यह जब नीचे गया था तो गर्मी के कारण इसका रंग जो है व ग्रेनाइट ग्रे में गै का जो दूसरा आर्थ है वो है गैबरो गैबरो तो गै से दो हो गए एक तो ग्रेनाइट और एक गैबरो पाड़ा तो पै का आर्थ हो गया पैग में टाइट पैग में टाइट ठीक है साथ और डै का जो अर्थ हो गया वो हो गया डायोराइट तो ये वो आगने चटाने हैं जो जमीन के नीचे हमको मिलती है और उपर मिलने वाले चटानों की अपेक शाक्रित अधिक कठोर और मजबूत होती है ठीक है? अब बात करते हैं कि उपर जो चटाने मिलेंगी इसको अटा दूँ ये अटा दिया तो मैगमा नीचे जम गया है तो देख लिया अब यही मैगमा जब उपर आएगा तो ये लावा हो गया अब ये लावा जब उपर जमेगा तो ध्यान देना उपर का जो temperature है सतय के उपर का वो नीचे की अपेक्षा करत कम है और उपर ज्यादा pressure भी नहीं है उपर इन चटानों पर कोई pressure नहीं पड़ेगा क्यावाल हवा का जो pressure रहेगा वो रहेगा तो उपर ये जो चटाने बनेंगी ये एक तो जल्दी ठंडी हो जाएंगी प्रेशर नहीं है इन पर इसी के कारण ये नीचे वाले चट्टानों की यहां बनने वाले चट्टानों की अपेक्षा क्रित कम मजबूत होंगी अब ये ध्यान रखना ये जो उपर चट्टान हमको मिलेंगी तो उपर कौन-कौन सी चट्टाने हमको मिलती है वो इस ट्रिक में है ये लड़का जो आपको दिख रहा है इसका नाम है एंड्रू इसको अटा देतो इस लड़के का नाम है एंड्रू ये एंड्रू और कहानी क्या है कि ये एंड्रू एक बार सतय के ऊपर खड़ा था तब ही ज्वाला मुखी विस्पोट हो गया और ज्वाला मुखी विस्पोट की इतनी तेज अवास थी कि ये बहरा हो गया उसके कारण तो इसी से आपको ध्यान रखना है कि ये बहरा हो गया और बहरा को हम ऐसे नहीं लिखेंगे बहरा को मैं लिख रहा हूँ बेरा या इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ बेरा बहरा नहीं बेरा लिख रहा हूँ क्योंकि हमको याद रखना है तो जमीन के उपर अर्थात ये जो चट्टाने हैं ये जमीन के उपर बनने वाली चट्टाने है और जो आला मुखी भी जमीन के उपर ही फटेगा तो अब यहां कौन-कौन सी ये आगने चट्टान है जो जमीन के उपर बनी एक तो एंड्रियू का मतलब हो गया एंडेसाइट एंडेसाइट बै का अर्थ हो गया बैसाल्ट ये हो गया बैसाल्ट और रै का जो अर्थ हो गया वो है रायोलाइट ये रायोलाइट तो एंडेसाइट, बैसाल्ट और रायोलाइट एक बार images भी देख लो आप इनकी ये देखो द्यान देना Andrew बहरा हो गया था तो endesite, basalt और rhyolite ये तो वो आगनेय चटान है जो जमीन के उपर बन रही है और ये वाली जो चटान है ये बताया था मैंने आपको granite इसके अतिरिक्त gase, gabro इसके अतिरिक्त pagmatite और day से ये लिखा नहीं तो ये लिख लेना diorite ये diorite ठीक है? क्या तक समझ में आया अच्छे से? ओके अब थोड़ा सा और ध्यान देना इन आगनेय चटानों के बारे में हला कि मैंने चर्चा की आपसे कि ये सीधे चटानों के पिगलेवे लावा से या मैगमा से बन रही हैं तो इनमें बहुत ज़्यादा heating होती है बहुत ज़्यादा गर्मी होती है इसी के कारण इनमें हमको कोई भी जीवों का आंच देखने को नहीं मिलता तो इन आगने चटानों में कोई जीवाश्म देखने को नहीं मिलता इसके अतिरिक्त इन चटानों में हमको कोई परत भी देखने को नहीं मिलती अर्थात कोई लेयर भी देखने को नहीं मिलती ये चटाने कैसे बनती हैं सीधे मैगमा या लावा ठंडा होआ ठंडा होकर वो सीधे crystal के रूप में जम जाता है अर्थात हमको रवा देखने को मिलता है रवा अर्थात crystal रवा तो एक तो रवेदार होती है इसका मतलब ये है रवेदार है इनमें परत नहीं है परतदार नहीं है कुछ भी रटना मत देखो मैं पूरा concept clear कर रहा हूँ रटना मत कुछ भी परतदार नहीं है रवा है और इसमें जिवाश्म नहीं है क्यों नहीं है समझ में आगे न इतनी गर्मी में काँ से जिवाश्म आएगा भी है काँ से आएगा इतनी गर्मी में होगा तो वैसे ही नस्ट हो जाएगा तो यह आगने चटान हो गई अब दूसरा बात करते हैं अवसादी चटानो की इसके नाम से ही clear है अवसादी यानि अवसाद से बनने वाली अवसाद मतलब कोई भी चटान टूटी तूटने के बाद दीरे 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 दूसरी जगे जमती गई जमती गई जमती जमती गई यानि उसका अवसाद जमता गया जमता गया जमता गया उसके कारण चटान बन गई तो इनको हमने अवसादी चटान बोल दिया कैसे दियान देना कि ये एक मान लो ये कोई चटान थी आगने या चटान आगने चटान यानि सीधे इससे जैसे दीखी रहा आपको ये लावा क्या कहोगे इसको लावा कहोगे मैगमा कहोगे ये जामे पहन चला रहा हूँ क्या कहोगे भई इसको लावा कहेंगे, क्यों? क्योंकि ये जमीन से उपर है अगर नीचे होता तो क्या कह देते? मैगमा कह देते तो ये उपर चटान बन गई दीरे-दीरे-दीरे क्या हुआ? हवा बहती रही, हवा बहती रही तो हवा इसको तोड़ती गई हवा क्या करती है इसका ख्षय करती है यानि अपरदन करती है इसका पानी भी जब आता है तो पानी भी क्या करता है अपरदन करता है जीव जन्तु जो होते हैं वो भी जब इस पे चलेंगे तो इसको तोडेंगे इसका अपरदन करेंगे इसके कारण ये तूटती है तूटने जमाओगे फिर कोई तीसरी चटान थी उसके कण इसके भी उपर आके जमाओगे तो ये आवसाद का निक्षेप होता गया अर्थात आवसाद जो है वो जमता गया जमता गया जमता गया और बहुत लंबे समय अंतराल के बाद ये एक दूसरे के साथ टाइट हो गया जम गया और जमने के कारण अब ये एक नई चटान बन गई जो किस से बनी थी पिछली आगने चटानों या प्राथमिक चटानों के आवसाद से बनी थी और यहाँ पर एक चीज आपने देखी किया यहाँ ये एक अलग परत है ये एक अलग परत है तो ये आवसाद जमा फिर एक द यह परतदार हो गई और यहाँ पर यह परते जमरी हैं तो इनके बीच में जीवों के अंश भी हम को देखने को मिल जाते हैं इसलिए इन चटानों में जीवाश्म भी पाए जाते हैं जीवाश्म यह भी हम को इनमें मिल जाते हैं अब कौन-कौन सी चटाने जो हैं, वो आउसादी चटान है, तो example मैं आपके सामने रखता हूँ, ये रहा, ये नाम नहीं लिखे, चलो कोई बात नहीं लिख देता हूँ, ये वाला जो है, ये तो है कोईला, ये हो गया आपका कोईला, कोईला आउसादी चटान है, ये है बल पत्थर या बल्वा चट्वाच्टान मैं एक एक नाम लिख देता हूँ time लम्ब जधा खिच जाएगा वीडियो ये हो गया कोईला ये हो गया बल्वाच्थर ये हो गया चूना पत्थर चूना जो ज़्यादा तर हमको केलशियम कार्बोनेट के रूपे मिलता है और ये हो गया जिपसम अलाकि एक बात समझ लेना कि ये जो चटानों का आउसाद होता है ये अलग अलग तरीकों से जमता है इसके जमने का एक ओर्गेनिक कारण भी होता है अर्थात जैविक कारण भी होता है chemical reason भी होता है अर्थात रासायनिक कारण भी होता है और एक mechanical कारण भी होता है खिर इतना details से आपको नहीं जाना मोटी-मोटी बात ये समझनी है कि जो पिछली प्रात्मिक चट्टाने थी या और भी कोई चट्टाने थी वो तूटी उनका आवसाद बना आवसाद का जमना और जमने से फिर नई चट्टान बन गई ठीक है तो ये आवसादी चट्टान के कुछ examples हैं कोईला हो गया बलवा पत्थर हो गया चूना हो गया और जिपसम हो गया इसको ध्यान रखने के लिए आप चाओ तो कोई ट्रिक बना सकते हो कि आप जानते हैं जैसे पाकिस्तान में है तो बलूच लोग जो हैं बलूचिस्तान आता है ना जीप में बंद कर देती है, तो ऐसे आप ध्यान रख लेना कि बलूच को जीप, अब आगे पूरा लिख लेना, बलूच को जीप में बंद कर दिया जाता है, तो बलू यानि बलूआ पत्थर, चै यानि चूना पत्थर, को का मतलब हो गया कोईला, जीप मतलब हो गया जीप स ठीक है तो ये दूसरा भी हो गये आपका अब साधी चट्टाने तीसरा है कायांतरित चट्टान इनकों बोलते हैं metamorphic rocks तो कायांतरित का मतलब जिसका transformation हो जाए कायांतरन हो जाए सरल सा example लो कि आप दूद लाए और दूद में आपने रात को क्या किया जिसको हम बोलते हैं जामन देना तो फोड़ा सा जब आप उसमें दूद का दही जम जाएगा तो था तो वो दूद ही लेकिन अब उस दूद का जो transformation हो किसमें हो चुका दही में हो चुका फिर दही से ही आप क्या बना लेंगे छाच भी बना लेंगे तो इसी तरीके से प्रॉपर्टी की चट्टानों में हो जाए या बहुत सरल बाशा में बात करूँ कि एक चट्टान का जो रूप है वो बिलकुल नया दूसरे रूप में बदल जाए या उसका ट्रांसफोमेशन हो जाए या काया अंतरन हो जाए तो उन चट्टानों को कहा जाता है काया अंतर examples रखे हैं, यह ध्यान रखना, बहुत important बात है, यह जो चटाने आपको दिख रही हैं, यह line खेंसता हूं इसके नीचे, यह graphite, quartzite, marble, knees, cyst, slate, serpentine, तो यह जो चटान हैं, यह अलग-अलग चटानों के, वो चटाने, आगने चटान भी हो सकती हैं और अवसादी चटान भी हो सक इनकों बोलते हैं, metamorphic rocks या कायंतरित चटान जैसे, यह है graphite, और यह जो graphite है, यह koëले से बनता है, यानि पहले koëला था, koëला क्या था, आवसादी चटान, और koëले का बदलावा रूप क्या हो गया, इसका काया अंतरन हुआ, तब कोईले से क्या बन गया, graphite, graphite आपने द रख लेना कि कौन सी कायंतरित चटान किससे बनी है, बहुत important बात है, अगला है quartazite, तो quartazite जो है, यह बनता है बलुआ पत्थर से, किससे बनता है, बलुआ पत्थर, यह देखाना आपने, यह बलुआ पत्थर, यह क्या था, यह थी आपकी आवसादी चटान, तो इस आव बलुआ पत्थर, और quarter में रहते हैं, इसका मतलब quartazite, तो ऐसी छोटी छोटी टेक्निक्स आप स्वेम विक्सित कर सकते हैं, फिर है marble, तो marble तो वैसे image लगाने क्या आवसादी नहीं थी, आप सभी के घरों में होता है, marble जो है, यह चूना पत्थर का ही कायंतरित रूप है, चूना पत्थर जिसको हम lime stone बोलते हैं, यह रहा, तो चूना पत्थर क्या था, आवसादी चट्टान, और इसी के कायंतरन से क्या बन गया, यह marble, इसके अत्रिक तो गया आपका knees, तो ध्यान रखना grey night, यह grey night अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया, बताओ क्या थ आगने अचट्टान, का बनता है grey night, सत्य से उपर बनता है या नीचे बनता है, नीचे बनता है, तो क्या कहेंगे उसको intrusive rocks, क्योंकि जमीन के नीचे वो बन रहा है, तो grey night, का गया grey night, यह रहा, बहुत कटोर होता है grey night, और grey night के काया अंतरन से क्या बना आपका knees, तो इसक कि night में आपकी जो knees, knees मत पढ़ो इसको, इसको पढ़ो nus, कि night में आपकी जो nus हैं, जो नसे हैं, वो grey हो जाती है, night में आपकी नसे grey हो जाती है, यह grey night से क्या बना, knees, इसके बाद अगली चटान है cyst, तो cyst जो है यह shell से बनता है, s h a l e, अभी ध्यान रख लेना, वो technique आप बना लेना, slate, slate जो है, यह clay से बनता है, तो द्यान रखना, clay से बनता है आपका slate, slate देखा होगा न, slate पत्थर, यह पत्थर में लगा रखे हैं, तो slate पर कभी लिखा भी होगा, आपने बच्पन में, यह देख लेना कभी, तो clay से बनता है slate और slate से बनता है fire light, अभी यह इत क्योंकि यह जो आपको image दिख रही है यह देखो मैं बड़ा करता हूं यह इस तरीके से लग रहा है जैसे साप की जो skin होती है जो केंचुली होती है तो यह चटान देखने में उसी तरीके से लग रही है इसी लिए इसको साप के नाम पे serpentine केते हैं और यह बनती है गैबरो से गैबरो कौन सी थी बताओ बिना image पल्टे बताओ गैबरो मैंने आपको बताए था आगने चटान थी और का मन रही थी जमिन से उपर या जमिन से नीचे नीचे बन रही थी ट्रिक क्या थी ग्रे पाड़ा तो repeat भी कर लो ग्रे का मतलब ग्रे नाइट फिर गैबरो फिर पा इसका transformation हो गया और यह क्या बन गया यह बन गया आपका serpentine ठीक है अब उस question की तरफ आओ एक बर इसमें और कोई चटान दो नहीं रही ठीक है यह हो गई कहा गया question यह question था हमको सही कतन बताना था और इसका यह जो पांच वा विकल पे पहले देख लो कि उत्तरी अरावली श सिरीज का जो उत्री भाग है वो zeg कौार्टजाइट और फाइल लाइट चटानों से बना हुआ है कौार्टजाइट मैंने आपको बताया क्वार्टजाइट कौन सी चटान है काया अंतृत चटान या मेटामॉर्फिक रॉक्सalso्स और चटटजाइट चटान किस से बन रही थी बलुवा, बलुवा से बताया ना कि बलूच जो है वो किस में रहते हैं, quarter में रहते हैं, तो ये तो बलुवा, पत्थर के transformation से क्या बनी, quart site, और file site जो है, ये कैसे बनी, कि आपकी जो clay थी, उस clay के कायांतरण से क्या बना, slate और slate के कायांतरन से क्या बना फाईलाइट यही बात थी अब उत्रिया रावली तो थोड़ा सा बता देता हूं कहा गया रास्थान में यह रहा तो उत्रिया रावली का जो भाग है वो यह वाला भाग है अब तो आप ही बना दोगे मुझसे पहले इतना पढ़ने के बाद है यह उत्रिया रावली यहां से लेके यह अलवार, फिर दोसा, फिर जैपूर और यह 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 तक यह उत्रिया रावली तो यह बात सही है कि उत्रिया रावली की यह जो चट्टाने हैं ये Quartzite और Phylite चट्टानों से बनी हुई है इसका मतलब उत्री अरावली जो है ये कायांतरित चट्टानों से बनी हुई है तो या तो आपको Quartzite या Phylite देदेगा या आपको देदेगा कि ये कायांतरित या Metamorphic Rocks से बनी हुई है तो बात सही है तो हमारा ये वाला statement तो correct ये वाला सही है ठीक है अब ये और समझने के लिए कि साब ये धारवाड करम की चट्टाने क्या है जिसमें 95% तक कोईला पाया जाता है विंदियन करम की चट्टाने धारवाड टर्शरी करम की तो थोड़ा सा इसको समझो भिया यहीं से मैं आपको बताता हूँ कि starting में क्या था पृत्वी आरंब में कैसी थी इस बात को लेकर अलग-अलग theories दी गई है एक theory ये भी है कि पृत्वी पहले बहुत गरम थी पहले किसी ने देखा थोड़ी है तो अलग-अलग सिद्धानत ही दिये गए है फिर उन सिद्धा थंडी होती गई तो गरम थी तो इसका मतलब चारो तरफ क्या था लावा या मैगमा ही था चारो तरफ और वो दीरे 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 जब थंडा होता गया तो शुरू में सबसे पहले जो चटान बनी थी वो सबसे पहले बनने वाली अर्थात जो प्रात्मिक चटाने थी जिन चटानों से सारी चटानों का जन्म हुआ वो पहली चटाने थी आरकियन युग की चटाने या जिनको आरकियन क्रम की चटान कहा जाता है अब ये जो चटानों का क्रम है कि पहले कौन सी चटान बनी फिर वो तूटी तूटने के बाद उनके आवसाद से दूसरी चटाने बनी दूसरे क्रम की फिर वो टूटी उनके टूटने से 30 फिर टूटी फिर 4 इसी तरीके से अलग-अलग क्रम की चट्टाने बनती गई कुछ तूटने से बनी, कुछ जमीन में दरारे होने से, अंदर से मैगमा बाहर आया, लावा उपर जम गया, उसने क्या किया आसपास की वनस्पती को डख लिया, जिसके कारण वो कोईला बन गई तो ये अलग-अलग यूग में कौन-کौन सी चटाने बनी, और भारत में इन में से कौन-कौन सी पाई जाती हैं, तो इस आधार पर हम इनको कुछ भागों में विभाजित करते हैं, और ये कौन-कौन से भाग हैं, ध्यान देना, यहां लिखता हूँ इसको मैं, यहां लिखत दूसरी जो थी वो धारवाड, अभी पूरा डिटेल से बताऊँगा तीसरी जो थी वो कुडपा, कुछ जगे कडपा भी दिया हुआ है वैसे भी कडपा याद रख सकते हैं, कडपा चोथे करम की जो चटाने थी इनके बाद वो थी विंधेयन विंधेयन करम की चटान, पाँच भी जो थी वो थी गोंडवाना चटी जो थी वो थी दक्खन या डेकन साथ भी जो है वो है टर्शरी, टर्शरी करम की याद कैसे रखोगे, करम याद रख लेना एक मेंड़क है मेंड़क कैसे होगा देखो, मेरे को तो आता नहीं बनाना बना देता हूँ फिर बिज़े से बने ये कोई एक मेंड़क की वज़ाए तो भीड़ बन गई मान लेना भी ये मेंड़क है, मेरे ड्रोइंग ऐसी है तो एक मेंड़क है और ये मेंड़क क्या है कवी है मतलब जितने भी इसके साथी हैं उन साथियों में ये मेंड़क जो है ये कवी है लेकिन ये कवीताओं के नाम पे सिरफ टर टर करता रहता है होती है जब बारिश होती है तो मेंड़क टर टर करने लग जाते है तो ये मेंड़क सिरफ कविता के नाम पे टर टर करता है और कब करता है जब इसको गोद में बैठा होगे तो कवी तो क्या होता है कवी तो वो होता है जो किसी भी प्रकार की रचना कर ले लेकिन ये तो आदी अदूरी रचना करता है इसलिए हम इसको बोलते है आधा कभी और ये कब बोलता है जब ये गोद में होता है तो ये ही आपको ध्यान रखना है कि ये आधा कभी है आधा कभी है ठीक है और गोद में जब ये बैठता है तब ही क्या करता है ये टर्र टर्र करता है ये द्यान रख लेना आ से पहला हो गया आर्कियन दूसरे हो गया धा से हो गया धारवाड तीसरा कैसे हो गया आपका कडपा या कुडपा चोथा हो गया विंदेयन पांचवा हो गया आपका गोडवाना या गोंडवाना दे छटा जो आपका हो गया वो हो गया दक्खन या डेकन और टर टर का मतलब हो गया टर शरीक्रम ठीक है तो आर्कियन क्रम की चट्टानों की अगर हम बात करें तो देखो एक इमेज मैंने लगाई होगी मैं पहले दिखाता हूँ आपको यह देखिए यह तो मैंने आपको बताया है अभी कि पृत्वी आर्म में कैसी थी कैसे दीरे दीरे ठंडी हुई कैसे चट्टाने बनी शुरू आती दोर में तो उसको लेकर अलग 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 सिद्धानत है तो शुरू में जो चट्टाने बनी थी सबसे पहले उनी को हमने कहा था आर्कियन क्रम की चट्टाने आर्कियन यूग की बनने वाली चट्टाने थी इसलिए आर्कियन यूग की चट्टाने या आर्कियन करम की चट्टाने शुरू में लावाई था किसी भी जीव की उत्पत्ती नहीं हुई थी इसलिए इन चट्टानों में ना तो हमको कोई जीवाश में मिलता है कोई भी जीवाश में नहीं मिलता और सबसे पहले यही चट् अब भारत में ये जो आर्कियन यूग की चटाने हैं, ये कहां कहां देखने को मिलती है, तो भारत के मैप से इसको समझो, यहां पर आजाओ, एक तो ये तमिल नाडु का पार्ट है, एक ये करनाटका का थोड़ा इसको डार कर लूँ मैं, तमिल नाडु हो गया, करनाटका हो गया, आंदरा प्रदेश हो गया, यहां एक तो आपको ये आर्कियन यूग की चटाने देखने को मिल जाएंगी, इसके अलावा इदर आजाओ आप, चटिस गड़ हो गया, जारखंड हो गया, यहां भी ये देखने को मिल जाएंगी, इसके अलावा ओडिसा में भी आपको ये आर्कियन यूग की चट्टाने देखने को मिल जाएंगी इसके अतिरिक्त मद्यप्रदेश में और राजस्थान का ये जो दक्षिन पूर्वी भाग है यहाँ पर भी आपको आर्कियन यूग की चट्टानों के नाम मातर के आउशेश ही मिलेंगे लेकिन फिर भी ये देखने को मिल जाएंगी ठीक दूसरा आते हम धारवार क्रम की चट्टाने तो अब वापस उस इमेज पर जाने की जर्रत तो है नहीं धारवार में थोड़ा समझना कि ये धारवार क्या है आखिर तो देखो धारवार जो है न इसके लिए आपको चलना पड़ेगा करनाट का ये करनाट का भारत का राज्य है करनाटक और करनाटक का एक जिला है धारवार तो इस प्रकार की जो चट्टाने हैं वो करनाटक के इस धारवार जिले में देखने को मिली इसी लिए इनका नाम धारवार क्रम की चटाने रख दिया गया लेकिन इसका ये अर्थ कताई नहीं है कि ये चटाने सिरफ करनाटक के धारवार में ही देखने को मिलती है अब नाम तो इनका धारवार रख दिया लेकिन इस गुण की चटाने यानि कि ये गुण रखने वाली चटाने भारत में जहां जहां मिलती हैं, उनको आमने धारवार क्रम की चटान कह दिया, जैसे यों समझना एक बर, कि भारत में मानलो सब जगे सोना है, गोल्ड, सब जगे सोना है, लेकिन सोचो आपने पहली बर यहाँ जैपूर में, आमेर में आपने उसको ढूंडा आया, आमेर में आपने खोज की और आमेर के नाम पर ही आपने सोने का नाम आमेर रख दिया, ठीक है, अब यही आमेर, आमेर मतलब सोना, यही आमेर आपको मध्य प्रदेश में भी मिल रहा है, मतलब सोना आपको मध्य प्रदेश में भी मिल मान ले न थोड़ी देर के लिए माराष्टर में भी बिल रहा है तो इसका मतलब यह नहीं कि वो सोना केवल जैपूर में मिलेगा आपने उस आमेर के नाम पर इस सोने का नाम आमेर रख दिया लेकिन आप भारत में जहां जहां सोना है वहाँ सब जगह आपने बोल दिया कि ये तो साब आमेर करम की चटाने है तो ऐसा ही क्या है धारवाड करम की चटानों के लिए हुआ क्या कि करनाटक का एक जिला है धारवाड तो यहाँ पर वो चटाने थी इसलिए इनका नाम धारवाड करम की चटाने रख दिया तो भारत म जहाँ जहाँ इस प्रोपर्टी वाली या ये गुन रखने वाली चटाने मिलती है उनको आमने धारवार करम की चटाने बोल दिया आगई बात समझ में अब अभी मैंने आपको बताया था कि इससे पहले वाली जो चटान थी वो थी आरकियन युग की चटाने जो यहाँ पर थी तमिल नाडू में भी इसके अलावा करनाटका में भी आंदर प्रदेश में भी इसके अलावा आपके चत्तिसगर्ड, जारखन्ड, ओडिसा, राजस्थान के दक्षिन पूर्व में तो समझना सबसे पहली थी आरकियन परदन से ही हुआ था इसलिए जहां जहां आरकियन युग की चटाने थी उनके ही बगल में उनके ही सहारे सहारे उनके ही पास पास में आपको धारवाड क्रम की चटाने देखने को मिलती है ठीक है यहां तक आई बात समझ में अब ये भी ध्यान देना कि ना तो आर्कियन युग की चट्टानों में कोई जिवाश्म था और ना ही धारवाड युग या धारवाड क्रम की चट्टानों में कोई जिवाश्म था धारवाड दरसल युग नहीं है मैं फिर आपको समझा रहा हूँ धारवाड क्रम की चटाने है और धारवाड क्यों नाम दिया यह मैंस पस्ट कर चुका ठीक है ओके तो यह धारवाड क्रम की चटाने हो गई अब थोड़ा सा समझना इसके सम्मझ में हमको थोड़ी सी और डिटेल्ड जानकारी लेनी पड़े धारवाड क्रम की चटानों की एक विशेस्ता होती है इनमें बाकी चटानों की अपेक्षा कृत बाकी चटानों की तुलना में इनमें सबसे जादा धातविक खनीज देखने को मिलते हैं खनीज सोना हो गया, चांदी हो गई ये सबसे जादा धारवाड क्रम की चटानों में आपको मिलेंगे आप खनीज यहां पर है तो उनको खनन करके आप पैसा कमा सकते हो तो इसका मतलब ये जो धारवाड क्रम की चटाने हैं ये आर्थिक रूप से अच्छी मानी गई है क्यों? क् ठीक है, अब भारत में सबसे ज़्यादा जो खनीज मिलता है, वो मिलता है आपके जारखंड में, यहाँ पर एक पठार है, अलाकि केवल जारखंड में नहीं है, चोटा नागपुर का पठार, तो भारत में सबसे ज़्यादा खनीज यहीं पर है, और सबसे ज़्यादा खनीज वैसे विश्व में, वल्ड में, जर्मनी के रूर में माने गए हैं, एक जगह है रूर, कहां पर है जर्मनी, इसी लिए इस छोटे नागपुर के पठार को कहा जाता है, भारत का रूर, भारत का रूर, ऐसा होता है न कई बार की हम हमारी कॉलोनी में, या हमारे शेहर में जब हम क्रिकेट खेलते हैं, तो हम में से जो भी लड़का बहुत अच्छा खेलता है, हमारे टाइम जी बता र इसका मतलब ये थोड़ी की वो सचिन तेंदूर कर हो गया, वो एक संग्या हो गई, कि सचिन तेंदूर का मतलब क्या हो गया, ये बहुत अच्छा खेलता है, तो इसी लिए छोटा-नागपुर के पठार को भारत का रूर कहा गया, तो इसकी तुलना की गई है, किस से की यह जर्मनी के रूर से, ठीक है, आईए यहां तक बात समझ में, ओके, इसको अटा देता हूँ, तो आर्कियन क्रम की चटान मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको धारवार क्रम की चटान बताया, अब कौन सी चटान आएगी, तो आधा कभी गोद में टर टर करता है, तो आधा कैसे अब तीसरी आईगी, कुडपा या कुछ जगे कडपा भी दिया हुआ है, कुडपा या कडपा क्रम की चटाने, ठीक है, तो ध्यान देना, इसके लिए आपको चलना पड़ेगा आंद्रा प्रदेश, गेरा, और यहां पर एक जिला है, कुडपा जिला, इस कुडपा जिले में वो चटाने देखने को मिली, इसलिए इस जिले के नाम पर उन चटानों का नाम कुडपा क्रम की चटाने दे दिया गया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि वो यहीं पर ही मिलती है, अब वो भारत में जहां जहां पर भी मिलेंगी, इस जगे के ना पर उसको कुडपा क्रम की चट्टाने कह दिया गया अब समझना थोड़ा सा सबसे पहले कौन सी चट्टान बनी थी आ से आरकियन आरकियन चट्टानों के अवसाद से यानि उनके तूटने से कौन सी चट्टाने बनी धारवाड क्रम और धारवाड के तूटने से इनके अपर तो ये पहली बनी धारवाड करम की चटानों को तो हम बोलते हैं प्रथम आवसादी चटान क्यों कि आरकियन चटानों का जब पहली बार आवसाद जमा तो धारवाड की चटान बनी और धारवाड करम की चटानों का जब आवसाद जमा तो कुडपा करम की चटाने बनी तो इ इसलिए इनको दूसरी या द्वितिय अवसादी चट्टाने कहा जाता है ठीक है और इनकी भी यही विशेस्ता है कुडपा करम की चट्टानों की इसमें भी हमको जिवाश्म देखने को नहीं मिलता तो ध्यान देना ये जो उपर की तीन चट्टाने हैं आरकियन, धारवाड, इनमें जिवाश्म देखने को नहीं मिलता और इसके बाद की जो चट्टाने हैं उनमें जिवाश्म देखने को मिलते हैं इस ट्रिक से समझ लेना रटने की कुछ जरुरत है नहीं ये उपर की जो तीन है इसमें आपको कोई जिवाश्म नहीं मिलेंगे अब जिवाश्म की कहां से होगी विंदेयन से जिवाश्मों की शुरुवात हो जाएगी ठीक है बात समझ में आ गई मेरे देखो दिमाग में एक चीज़ ओर आई थोड़ा द्यान देना मैंने दूसरी आपको कौन सी चटान बताई थी कहा गया इंडिया मैप दूसरी कौन सी चटान बताई थी म धारवाड करम की जब चटाने बनी थी अर्थात धारवाड यूग आप बोल सकते हो तो उस समय भारत में पहली बार जुआला मुखी विस्पोट हुए थे तो ये कोशन पूछ लिया जाता है कि भारत में प्रतम बार जुआला मुखी विस्पोट कब हुए थे तो धारवा अंडमान निकोबार द्वीप समू है जो सेंट्रल टेरिट्री है और इस अंडमान निकोबार के अंडमान स्थान पर अंडमान निकोबार में अंडमान में दो ज्वालम की है भारत के यही पर ही है भारत के ज्वालम की और कहीं नहीं है एक तो है ''Baron'' और दूसरा है नार कॉंदम ये भारत के दो जवड़ालम्खी है इन दोनों में से ये तो online रहता है यानि कि ये अभी सक्रिय है Online मतलब चालू है ये है सक्रिय और ये जो है नार कॉंदम ये सो चुका है यानि सुशुप्त ये सुशुप्त ज्वाला मुखी है ज्वाला मुखी को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं एक वो ज्वाला मुखी जो अभी चालू है यानि जिससे ज्वाला मुखी विस्पोर्ट होते रहते हैं उसको हम सक्रिय ज्वाला मुखी बोलते हैं एक ज्वाला मुख्य जिसमें काफी समय से ज्वाला मुख्य विस्पोट नहीं है और भविश्य में भी ज्वाला मुख्य विस्पोट होने के बहुत कम चांसे हैं उस ज्वाला मुख्य को हम बोलते हैं सुशुप्त ज्वाला मुख्य यानि वो सो चुका है लेकिन भविश्य क्रम की जो चट्टाने थी तो उसी दोरान धारवाड युग में ही युग कह रहूं में धारवाड युग में ही भारत में पहली बार जुआला मुखी विस्पोर्ट हुए थे ठीक है वापस हमारे पॉइंट पर आ जाते हैं विंदयन क्रम की चट्टाने ये जो विंदयन क्रम की चट्टाने है इनका नाम विंदयाचल परवत माला के नाम पर रखा गया है अब ये कहां से कहां तक फैली हुई है तो इसके लिए आपको चलना पड़ेगा बिहार बिहार में एक जगह है रोहतासगड एक तो रोहतासगड या रोहतासगड जो भी है एक है सासाराम आयवा कोशन भी एद्यान रखना रखना रपीसी में तो बिहार के रोहतासगड वैं सासाराम से और राजस्थान में ये जो जगह है चितोड यहाँ चित्तोड में बेगू तक यह फैली होई है बेगू वोई जगए है जहाँ पर राजस्थान में किसान अंदोलन हुआ था यहाँ पर भी हुआ था, इसके लावा और भी बहुत जगए हुआ था और रोहतासगड़ वो जगह है जहां पर आमेर के शाशक और अकबर के सेनापती मान सिंग के दुआरा रोहतासगड़ में बिहार अभियान पर रहते वे बहुत सारे महलों का निर्मान करवाया गया था तो रोहतासगड़ से और यहां तक यह फैली हुई है और विंद्याचल परवत माला के नाम पर इसका नाम रखा गया है अब इसकी क्या विशेस्ता है एक तो यहां पर आपको चूना पत्थर बहुत मिलेगा इस क्रम की चट्टानों में चूना पत्थर ठीक है इसके अतरिक तो बलुआ पत्थर भी आपको मिलेगा अब यह सारा ध्यान हो जाना चाहिए यह कौन सी अवसादी चट्टान है कौन सी कायंतरी चट्टान अगर है तो और नहीं है तो फिर यह कौन सी चट्टान है इसके अतरिक तो इसी चट्टान के क्रम में आपको हीरे की खाने भी मिलेंगी जैसे एक तो गोलकुंडा का ख्षेतर और इसके अतरिक्त मद्धे प्रदेश में जो पन्ना की जो खान है न एमपी में तो यहां से हीरा बहुत निकाला जाता है वो इसी के अंतरगत आती है थोड़ा ध्यान देना कि यह जो चटाने है विंदियन करम की चटाने तो यहां पर चूना पत्थर बहुत आपको मिल रहे है कि जब सिमेंट इंडस्टरी लगानी होती है तो सिमेंट की फैक्ट्रीज या इंडस्टरी लगाने के लिए चूना जो है वो रो मेटेरियल के तोर पर काम आता है यानि जहां चूना बहुत अच्छी मात्रा में उपलब्द है वहां से सिमेंट का बहुत अच्छा उत्पादन किया जा सकता है इसलिए राजस्थान के चितोड तक ये फैली हुई हैं तो राजस्थान के चितोड में बहुत सिमेंट की इकाईया है और राजस्थान में सबसे ज़्यादा सिमेंट का उत्पादन चित्तोड से ही होता है इसके अतरिक्त अगर आप उत्तर प्रदेश में जाए तो मिरजापूर वगरा का जो क्षेतर आता है वहाँ पर भी बहुत सारी सिमेंट की फैक्टरियां है क्योंकि ये विंदियन क्रम की चटाने हैं, इसमें चूना पत्थर पाया जाता है, बल्वा पत्थर पाया जाता है, और ये जो हैं, ये सिमेंट इंडस्ट्री के लिए raw material का काम करते हैं, ठीक है? तो इसके बाद, अब हम अगले क्रम की चटान देख लेते हैं, इसको तो मैं अटा दूँ, तो विंदियन क्रम की चटान तो हो गई, अगली कौन्सी थी? आदा कभी गोद में टर टर, तो अगली कौन्सी आएगी? गोंडवाना क्रम की चट्टाने गोंडवाना या गोंडवाना क्रम की चट्टाने तो भी या एक तो ध्यान रखना कि इन चट्टानों का जो निर्मान हुआ था वो कार्बोनी फेरस से और जुरेसिक काल के बीच में हुआ था कब हुआ था कार्बोनी फेरस से पूरा लिख ले ना आप जब नोट्स मनाओ तो और जुरेसिक जुरेसिक काल के बीच में वा था और यहां गोडवाना करम की जो चट्टाने हैं भारत में इन चट्टानों में ही सबसे ज़्यादा कोईला पाया जाता है लगबग 94-95% जो कोईला उत्पादन होता है भारत में वो इन गोडवाना करम की चट्टानों से ही होता है 94-95% तक जो कोईला उत्पादन होता है वो गोडवाना करम की चट्टानों से होता है और यह जो चट्टाने हैं यह ज़्यादा तर हमको ये चट्टाने हमको देखने को मिलती है ठीक है ये गोडवाना क्रम की हो गई ठीक है इसके बाद अगली हम देखते हैं और गोडवाना के बाद आएंगी आपकी दक्खन क्रम की चट्टाने दक्खन क्रम की या जिनको हम को बोलते हैं दक्खन ट्रैप तो देखे इसके लिए हमको चलना पड़ेगा ये महारास्टर वाले भाग में तो एक तो ये महारास्टर का भाग हुआ कुछ आपका मद्दे प्रदेश का हुआ कुछ गुजरात का भाग हुआ तो मुख्य रूप से ये जो दखन का पठार है वैसे तो मुख्य रूप से आपके महारास्टर में ही फैला हुआ है ठीक है और इस दखन ट्रैप में ही हमको सबसे ज़्यादा काली मृदा यानि काली मिट्टी देखने को मिलती है इनका निर्मान कैसे हुआ था समझना थोड़ा सा जमीन के ये प्लेट्स होती है अलग लग और ये जरूरी नहीं कि जमीन के नीचे जो मैगमा है वो केवल जौला मुख्य विस्फोट से ही बाहर आए जब ये प्लेट्स के बीच में दरार पड़ती है तो इन दरारों में से भी वो मैगमा बाहर आजाता है यानि मैगमा जब बाहर आता है जिसकों बाहर आने के बाद लावा केते हैं तो ये एक प्लेट हो गई और ये एक प्लेट हो गई इन में दरार होई और इस दरार में से जब ये बाहर आया मैगमा और ये लावा बनकर जब ये बाहर फैला तो ये दीरे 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 जमने लग गया और ये जो चटान बनी ये बनी बेसाल्ट ठीक है बाद में इस बेसाल्ट का परदन होता गया और दीरे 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 ये चेंज हो गई काली मिरदा में यानि काली मिट्टी में तो ये जो डखन का जो ट्रैप है ये यहाँ पर ये बेसाल्ट चट्टाने है और यहाँ पर काली मृदा बहुत पाई जाती है और काली मृदा जो की कपास के लिए बहुत अच्छी होती है कपास जिसको हम सफेज सोना बोलते हैं इसके अतिरिक तो आपके जो सोयाबीन होती है उसके लिए भी बहुत अच्छी होती है तो इसके संबंद में ये बात आप जरूर द्यान रखना कि ये जो दरार में से ये जो लावा बाहर आया इसको हम बोलते हैं दरारी उद्भेदन यानि दरार में से लावा का निकलना ठीक है तो यह हमारी चटाने हो गई यह हमने देखी आधा कवी गोध में टरर टरर करता है तो आरकियन हो गई एक मिनट आरकियन, धारवाड, कुडपा, विंदयन, गोंडवाना और दखन तर्शरी का भी आप ध्यान रखना की जैसे यह राजस्तान से ही समझ लो कि राजस्तान में हमको पता है बाडमेर, जैसलमेर में तेल हमको बहुत मिलता है जमीन के नीचे जो पैट्रोलियम है और पैट्रोलियम का ये अच्छा भंडार मानी जाती है टर्शरी क्रम की चट्टाने तो राजस्तान में जहाँ जहाँ आपको पैट्रोलियम मिल रहा है ये टर्शरी क्रम की चट्टाने है जहां से तेल उत्पादन किया जाता है क्लियर है यहां तक तो उम्मीद है यह आज का विशे अच्छे से समझ में आया होगा खेर हां हमारे जो question है वो देख लेते हैं क्या-क्या statement थे अभी है आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगा अब आप इनका उत्थर बात तो सही है लेकिन धारवाण क्रम की चट्टानों में 98% तक धात्विक खनीज पाया जाता है धात्विक खनीज कितना 98% तक और ये क्या कह रहा है कि साथ 95% कोईला पाया जाता है गलत कोईला किसमें पाय जाता है कोईला तो गोडवाना करम की चट्टानों में पाय जाता है तो ये वाला statement हो गया गलत अगर एक बार मैं समझ में नहीं आयो तो दुबारा देख लेना विया वीडियो मैंने अपनी तरफ से यह अच्छा प्रियास किया है ऐसी उम्मीद रखता हूँ बाकी अब कितना समझा पाया वो तो आप ही बता सकता है दूसरा है चितोड जिले में विंदेयन करम की चट्टानों का पाया जाना सिमेंट उद्योग के लिए अच्छा है बिलकुल मैंने क्या बताया था कि विंदेयन करम की जो चट्टाने है वो बिहार में रोहतासगड और सासाराम से होती होई और राजस्थान में चितोड के बेगूं तक आती है और इनमें चूना पत्थर बलवा पत्थर ये अच्छी मात्रा में अच्छी कौांटिटी में मिलता है और जहां चूना पत्थर है वहां सिमेंट उद्योग के लिए बहुत अच्छी संभावनाएं है इसलिए ये स्टेट्मेंट सही है फिर है धारवाड क्रम की चट्टानों में जिवाश में पाया जाता है तो ये गलत मैंने क्या बताया कि ये जो शुरू की तीन है आरकियन, धारवाड और कुडपा या कडपा इनमें जिवाश में नहीं मिलता और इसके बाद की जो चट्टाने हैं उसमें हमको जिवाश में मिलता है तो ये क्या कह रहा है कि धारवाड करम की चट्टानों में जिवाश में पाया जाता है गलत नहीं पाया जाता फिर है राजिस्थान में टर्शरी क्रम की चट्टानों में गैस वे तेल के बंडार हैं तो सही है जैसल मेर बाड मेर साइड में जाएंगे तो मां टर्शरी क्रम की चट्टानों में गैस और तेल के बंडार आपको मिल जाएंगे तो उमीद है ये विश्या आपको अच्छे से समझ में आयोगा बाकी अभी और जितना बचा कुछा रहे गया रावली सीरीज के सम्मन्द में वो आम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं दन्यवाद तेंक्यू